आज हम लोग एक स्पेशल ताल की प्रैक्टिस करें जैसा कि हम सभी जानते हैं कि सारे ताल जो है ताली शेशुब होता है यानि उनका पहला मात्रा सम वो ताली है लेकर आज जिस ताल की हमें प्रैक्टिस करें कि उसका सम जो है खाली है यह एक मात्र ऐसा ताल है जिसका सम खाली है जो खाली से शुरू कोड़ता है यह रूपक ताल है रूपक ताल ही एक मात्र ऐसा ताल है जिसका सम खाली है रुपकतार साथ मात्रा की टाल है इसमें तीन विभाग है पहले विभाग में तीन मात्रा है दूसरे विभाग में दो मात्रा है पित्तिसरे विभाग में दो मात्रा है इसमें दो ताली और एक खाली है पहले मात्रा पर खाली है फिर चौथे और छट्वे मात्रा कर ताली है रुपकतार का बोल है तिन तिन ना धिन ना धिन ना फिर से तिन तिन ना धिन ना धिन ना अब हम लोग धाले लगाएंगे जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ठाले में एक मात्रा में एक ही बोल बोलते हैं तिन तिन ना धिन ना धिन ना तिन अब दुगुद दुगुद में हम लोग एक मात्रा में दो बोलते हैं तिन तिन ना तिन ना तिन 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 रुपकतार थाले जिन लाँ जिन लाँ जिन लाँ जिन अब दोगर अब चौगुन अब हम लोग ठा, दुगुन और चौगुन तीनों की प्राक्टिस करें के पेच्चर रुपक्तार हाले दिन लाँ, दिन, लाँ, दिन, लाँ, तिन, लाँ, दिन, लाँ, दिन, दिन, अब दो गुन अब चौब अब हम लोग जल्द ही मिलेंगे किसी नए ताल के साथ